CBSE 10th 12th result 2021 जाने कब और कहां जारी होंगे रिजल्ट, यहां कर सकेंगे चेक। तो hello hi guys, welcome back to our own academy Abhi academy. दोस्तों मैं लेकर आया हूं आपके सामने सीबीएसई बोर्ड के 10th और 12th क्लास के जो 2021 के एग्जाम्स थे उनका रिजल्ट है वो किस तरीके से कहां पर चेक कर सकते हैं हम और किस डेट में जो रिजल्ट है वो रिलीज होगा, इस सब की जानकारी लेकर आया हूँ। दोस्तों ऐसा पहली बार हुआ है कि 10th और 12th दोनों के ही एग्जाम्स ना कराए गए हों और बिना उनके रोल नंबर दिए उनका रिजल्ट घोषित किया जा रहा हो। हालांकि अभी जो है रिजल्ट की कोई भी डेट पक्की नहीं आई है, लेकिन यहाँ पर मैं आपके सामने न्यूज़ लेकर आया हूँ कि कब तक रिजल्ट हमारे सामने आ जाएंगे और किस तरीके से हम उनको चेक कर पाएंगे, किस तरीके से हम अपनी मार्कशीट को डाउनलोड कर सकेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, तो इतिहास में पहला, पहली बार ऐसा हो रहा है कि 10th और 12th के एग्जाम नहीं हुए, उनको रोल नंबर भी नहीं दिए गए स्कूल से और उनका रिजल्ट आ रहा है। तो यहाँ पर बताया गया है, नई दिल्ली CBSE 10th 12th result 2021, CBSE इस सप्ताह कक्षा 10 और 12 के बोर्ड के परिणाम घोषित करने की उम्मीद है। इसी सप्ताह की उम्मीद लगा रहा, लगा रहे हैं। एक बार रिजल्ट जारी करने के बाद छात्र सीबीएसई की आधिकारिक वेबसाइट यानी कि C B S E dot N I C dot in पर अपने संबंधित परिणाम देख सकेंगे। छात्र डिजीकॉलर जैसे डिजिटल प्लेटफॉर्म पर भी अपना परिणाम देख सकते हैं। इस साल कोविड नाइन्टीन महामारी की दूसरी लहर के बीच बोर्ड ने कक्षा 10 और 12 की परीक्षाओं को रद्द करने का फैसला किया था। इसके अलावा बोर्ड ने परिणामों के लिए एक नई अंकन योजना को अपनाया था। साथ ही रिपोर्टों के अनुसार सीबीएसई इस साल कोई मेरिट लिस्ट जारी नहीं करेगा, सिर्फ मार्कशीट और रिजल्ट इसी प्रकार से जारी कर दिया जाएगा। पिछले वर्षों की तरह छात्र शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान से सीबीएसई कक्षा 10 और 12 के परिणामों की घोषणा करने की उम्मीद कर सकते हैं। सुप्रीम कोर्ट के आदेशानुसार सभी संघ और राज्य बोर्डों को 31 जुलाई तक बोर्ड के परिणाम घोषित करने की उम्मीद है, इसलिए हम सीबीएसई से आने वाले दिनों में परिणाम घोषित करने की उम्मीद कर रहे हैं। दोस्तों 27 तारीख हो गई है और 31 तारीख लास्ट बताई जा रही है कि 31 तारीख से पहले पहले परिणाम घोषित होने चाहिए। तो हम उम्मीद लगा रहे हैं कि भाई इस सप्ताह में तो, इस वीक में तो परिणाम आ ही जाने चाहिए, फिक्स डेट आ जानी चाहिए और 10th और 12th दोनों के ही परिणाम को बता दिया जाए, क्योंकि आने वाले जो कक्षाएं हैं जैसे 10th को ट्वेल्थ, इलेवेंथ में पढ़ना है और 12th वालों को ग्रेजुएशन के लिए एडमिशन लेना है, तो उसमें काफ़ी समय लग रहा है और काफ़ी समय वेस्ट भी हो चुका है। तो इसलिए उम्मीद लगा रहे हैं कि 31 तारीख से पहले पहले यानी कि इन आगामी 4-5 दिनों में ही रिजल्ट घोषित कर दिया जाए। यहाँ पर आगे बताया है कि दिल्ली विश्वविद्यालय ने घोषणा की है कि वह 2 अगस्त से मेरिट के आधार पर अपनी प्रथम वर्ष की प्रवेश प्रक्रिया शुरू करेगी, इसलिए कक्षा 12 के परिणाम जल्द ही जारी किए जाएंगे। ठीक है फ्रेंड्स, तो 4-5 दिन में ही आपका रिजल्ट आने वाला है, मार्कशीट आने वाली है, उसके लिए ऑल द बेस्ट। और इसी प्रकार की जो भी जानकारियां हैं वो आपको Abhiacademy पर समय-समय पर मिलती रहेंगी। इसके अलावा एकेडमिक, जनरल कंपटीशन और सीएससीज की प्रिपरेशन के लिए भी आपको क्लासेस यहाँ पर मिलती रहेंगी। तो मेक श्योर कि आप Abhiacademy को सब्सक्राइब करें और चैनल को शेयर करें। इस वाले वीडियो को, इस नोटिफिकेशन को अपने जो भी फ्रेंड्स हैं, जो भी स्टूडेंट्स हैं, उनके पास शेयर जरूर करें।